हेलो एवरीवन एंड खम्मा घनीसा, स्वागत है आपका अपने चैनल Rajwadi Bindnisa में। तो टाइटल से जैसे आपको पता लग ही गया होगा कि मैं आज शेयर करने वाली हूँ आपके साथ राजपूती चूड़ों का कलेक्शन। तो जब तक मैं आपको एक एक करके सारे bangles दिखाती हूँ तब तक आप सिनेमेटिक शॉट्स एंजॉय कीजिए।
A few moments later.
सबसे पहले जो मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ वो ये वाला चूड़ा देखिए आप, देखिए ध्यान से देखिए, बहुत ही सुंदर चूड़ा है। और इस ये चूड़ा जो है राजपूती चूड़े की सबसे बड़ी पहचान ये होती है कि ये ढलान में आते हैं। ढलान मीन्स जैसे पीछे की चूड़ी सबसे बड़ी होगी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, और सबसे आगे सबसे छोटी रहती है, तो पीछे की साइड उससे बड़ी, उससे बड़ी, उस टाइप से ये चूड़े रहते हैं। और इस टाइप का चूड़ा जो नई नवेली दुल्हन रहती है, हम राजपूतों में जब पढ़ना जाता है ससुराल पक्ष से, तो इसी टाइप के चूड़े जाते हैं। और इसमें हाथी दांत के चूड़े भी बनते हैं, बूर के भी चूड़े बनते हैं, और ये नॉर्मल से चूड़े भी बनते हैं। तो ये ढलान में होते हैं अधिकतर। तो आप देख सकते हैं, मैं आपको पहनकर बताती हूँ कितना अच्छा लुक आता है इस चूड़े का। देखिए, ये देखिए। और अगर आपको इसमें कुछ मैच करना है तो हम आगे चूड़ी भी डाल सकते हैं। जैसे मैंने ब्लू कलर का ड्रेस पहना है तो ये ब्लू कड़ा डाल सकती हूँ मैं, या बीच में भी कुछ ऐड करना हो तो वैसे पूरा हाथ भरा जाता है इसमें। देख सकते हैं आप कितना सुंदर लग रहा है। और ये सभी राजपूत जो भी नई बिंदियाँ बाईसा रहती है सभी के पास कॉमन रहते हैं ये चूड़े, तो होते ही होते हैं क्योंकि सभी सूटों पर ये चले जाते हैं।
तो बहुत ही सुंदर चूड़ा है। नेक्स्ट चूड़ा बताती हूँ मैं आपको। और अब बारी है इन चूड़ों की। ये देख सकते हैं आप, ये ऑरेंज कलर में है, येलो कलर में है और रेड और क्रीम कलर में। ये मुझे इतने पसंद आए थे कि मैंने वहाँ पर जितने भी अवेलेबल थे कलर, वो सारे कलर के मैंने ले लिए थे। ये देखिए, और इनका भी वर्क जो है बिल्कुल अंदर है और कितने सुंदर लग रहे हैं। ये जब हम हेवी पोशाकें पहनते हैं तो उन पर ये चूड़े बहुत ही सुंदर लगते हैं। सिंगल भी पहन सकते हैं या फिर पोशाकों पर ये भी पहन सकते हैं। इनका भी पूरा एक सेट बना सकते हैं हम, अगर जैसा भी हम लोग पसंद करें वैसे बना। ये देख सकते हैं आप कितने सुंदर लग रहे हैं। तो अब है बारी ये वाले चूड़ों की, देख सकते हैं आप पास से। ये देखिए, मेरे पास अधिकतर गोल्डन कलर के चूड़े ज़्यादा हैं। ये देखिए, अभी भी मैंने दिखाए थे। और ये पेयर्स हैं, ये देखिए, ये सिंगल कड़े जिनको डेली में या कॉटन के सूट पर हम लोग डाल सकते हैं। जब कॉटन के सूट वेयर करते हैं तो सिंगल सिंगल डालने रहते हैं तो उस पर डाल सकते हैं हम। तो इसी तरीके से ये चूड़ा भी है। ये देखिए, इनका भी वर्क बहुत ही सुंदर है। ये देख सकते हैं आप, पूरे चूड़े पर वर्क बना हुआ है, तो बहुत ही सुंदर है। इसके अलावा इसके अलावा मैं आपको बता दूं, ये देखिए कड़े को बंगड़ी बोला जाता है इनको। ये इस तरह से है, ये सिंगल सिंगल ही रहते हैं। अब आप देख सकते हैं ये येलो कलर की चूड़ियाँ, ये स्पेशली हुक्म मेरे लिए लेकर आए थे जब लास्ट टाइम में भीलवाड़ा पधारे थे तो वहाँ से मेरे लिए लेकर आए थे। एक ये है और एक ये ऑरेंज कलर में, ये देख सकते हैं आप।
दोनों ही इतने सुंदर लग रहे हैं ना, और ये आप देख सकते हैं दोनों में शाइनिंग है, बहुत ज़्यादा शाइनिंग कर रहे हैं ये, और पहनने पर तो बहुत ही सुंदर लगते हैं।
वैसे मैं अब सारे चूड़े एक एक पहनकर तो नहीं बता सकती क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी, तो मैं आपको ऐसे करके दिखाती हूँ, बाकी के भी चूड़े दिखा देती हूँ। इसमें सारे गोल्डन कलर के हैं क्योंकि गोल्डन कलर मेरे पास ज़्यादा है, और एक रेड कलर इसमें है। ये गोल्डन चूड़ियाँ हैं, ये डायमंड लगे हुए हैं, ये बंगड़ियाँ, और ये सिंगल सिंगल कड़े हैं जिनमें इस तरह का वर्क करा हुआ है। उसके बाद में रेड और गोल्डन का वर्क है इनमें। और ये my favourite, ये चूड़ियाँ मुझे इतनी पसंद है, पता है किसी भी चूड़े पर ये मैच चली जाती है, किसी भी चूड़े पर मैं डाल लेती हूँ तो ये सुंदर लगती है। वो चूड़ा भी बहुत ही सुंदर लगता है इसकी वजह से, क्योंकि चूड़ियाँ काफ़ी अट्रैक्टिव भी लगती है और काफ़ी सुंदर है। ये मेरी मोस्ट फेवरेट चूड़ियाँ हैं। इसके बाद में है, मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए आपको पीच कलर की कड़े हैं और इसमें रानी कलर के हैं, इसमें रेड कड़े हैं। उसके बाद में ये येलो, रेड और ये लाख की चूड़ियाँ हैं।
जो चूड़े के आगे जो मैच के कलर की हमें अगर डालनी रहती है तो हम लोग ये चूड़ियाँ डाल लेते हैं, देख सकते हैं आप। ये मैं बताती हूँ आपको ये वाला चूड़ा। ये चूड़े में जितने भी आपको बता रही हूँ सारे मेरे पास में ढलान के हैं, क्योंकि जो पोशाकें रहती हैं उन पर जो चूड़ा हम लोग वियर करते हैं वो इसी तरह के होते हैं ढलान के। तो ये देखिए इनका भी ऑरेंज और गोल्डन है कलर, ये भी बहुत सुंदर लग रहा है। वैसे अगर आपको मेरे सारे चूड़े और भी देखने हैं, क्योंकि कुछ शायद मैं नहीं दिखा पा रही होंगी, तो मेरे जो शॉर्ट्स वीडियो डले हैं उनमें बहुत सारे वीडियोस में मैंने पहन रखे हैं, तो आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। देखिए ये भी बहुत सुंदर है, इसका वर्क भी बहुत सुंदर है। और ये पता है वैसा का वैसा ही है, काफ़ी पुराना है, लेकिन इसका कलर भी फेड नहीं हुआ है, मतलब कुछ भी नहीं हुआ है इसमें। पानी भी लगता रहा लेकिन फिर भी काला नहीं पड़ा है, क्योंकि बहुत सारे चूड़े रहते हैं ऐसे पानी लगने के बाद में काले पड़ जाते हैं, बट ये नहीं पड़ा। बहुत ही सुंदर चूड़ा है ये भी। ये दिखा देती हूँ मैं आपको ये चूड़ा जो डेली वियर में हम लोग पहनते हैं, और एक ये रेड कलर। इसके मेरे पास में एक येलो कलर भी है, क्योंकि ये मुझे बहुत ही पसंद है और डेली में मैं इस तरह के चूड़े वियर करना पसंद करती हूँ। ये जैसे शादी में अगर हल्दी फंक्शन होता ही है तो उसमें हम लोग येलो कलर की जो पोशाक पहनते हैं उस पर ये चूड़ा वेयर कर सकते हैं, और इसके साथ में दूसरे जो चूड़े हैं, जो चूड़ियाँ हैं, वो भी हम लगा सकते हैं। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है। आपको शायद कैमरे में थोड़ा लाइट लग रहा होगा, बट ये बहुत ही डार्क कलर का है, तो बहुत ही सुंदर चूड़ा है। उसके बाद में गोल्डन कड़े, ये भी मेरे फेवरेट हैं, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। उसके बाद में ये कड़े हैं जो डेली में वेयर कर सकते हैं, लेकिन ये कांच के हैं और इन पर आप देख सकते हैं इसमें डिजाइन डली हुई है, फ्लावर बने हैं कुछ, शायद कैमरे में ठीक से आ नहीं पा रहे होंगे, लेकिन बहुत सुंदर है ये भी। आज का जो चूड़ों का कलेक्शन है वो मैंने आपको दिखा दिया है। I hope so कि आपको चूड़े पसंद आए होंगे, और आपको सबसे अच्छा चूड़ा कौन सा लगा कमेंट्स बॉक्स में जाकर ज़रूर मुझे बताइएगा। और आगे आपको कुछ भी राजपूती ज्वेलरी या ड्रेसेस जिस किसी से भी रिलेटिव कुछ भी आपको जानना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में जाकर कहिएगा, मैं ज़रूर कोशिश करूँगी उन्हें सब दिखाने की। तब तक के लिए खम्मा गणिसा।